प्यांगरा से जहाँ पर उमेश हत्याकान से जुड़े एक आरोपी और माफिया अधिक की करीबी नफीष बिर्याने की मौथ हो गई है आपको बता दे कि नफीष बिर्यानी जो है उसका एक एहम रोल रहा है उमेश पाल हत्याकान में और जेल में हार्ट अटेक आने के बाद नफीस को अस्पताल में भरती कराया गया था जिसके बाद इलाज की दौरान उसकी मौत हो गई है दरसल उमेश पाल हत्या कार में इस्तिमाल की गई जो क्रेटा कार थी आपको याद हो वो नफीस बिर्यानी की ही थी और शूटर उमेश पाल की हत्या के लिए नफीस की ही कार लेकर पहुंचे थे तो एक मुख्या आरोपी अब देखिए कहीं न कहीं इस पूरे मामले में जिसे हार्ट अटेक के बाद अस्पताल में भरती कराया जाता है जिसके बाद उसकी मौत हो जाती है तो कुछ दिनों पहले ही पुलिस ने मुटभेड में नफीस बिर्यानी को गिरफतार किया था और अब देखिए ये खबर आ रही है कि उसे आट अटेक आया है और आरोपी की मौत हो गई है नफीस बिर्यानी कि आपर बात कही जा रही है